Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं antihypertensive Drug क्या होते हैं, ये किस कैटेगरी में आते हैं, किस तरीके से यूज़ होते हैं, ये होते क्या है, इसमें कौन कौन से ड्रग आते हैं, उनकी पूरी pharmacognosy क्या होती है, वो सब आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। Antihypertensive Drug यानी कि antihypertensive Drug होता क्या है, इसे हम क्या कहते हैं, उच्च रक्तचाप रोधी औषधियाँ। तो antihypertensive Drug को क्या बोलते हैं, उच्च रक्तचाप रोधी औषधियाँ। अब हम थोड़ा सा इसका इंट्रो पढ़ लेते हैं। इंट्रो होता क्या है इसका, रक्त वाहिकाओं की दीवारों में रक्त द्वारा लगाए गए दाब को ही रक्तचाप कहा जाता है। यानी कि रक्तचाप क्या होता है, रक्त वाहिकाएं जो यानी कि जो ब्लड वेन्स होती है हमारी, उनकी दीवारों पर जो रक्त द्वारा जो दाब लगाया जाता है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही रक्तचाप कहते हैं। जब रक्तचाप लगातार बना रहता है, यानी कि रक्त, रक्त का दबाव जो लगातार बढ़ता रहता है या एक ही कंडीशन में बना रहता है, तो उसी स्थिति को उच्च रक्तचाप कहा जाता है। इसके परिणाम स्वरूप लगातार उच्च रक्तचाप हृदय, रक्त वाहिकाओं और अन्य अंगों को, अंगों में भी नुकसानदायक होता है। यानी कि जो ये नया रक्तचाप होता है, जो उच्च रक्तचाप होता है, तो वो किस किस के लिए हानिकारक होता है, ये हमारे हृदय के लिए भी, रक्त वाहिकाओं के लिए भी और अन्य अंगों के लिए भी ये नुकसानदायक होता है। उ-, उच्च रक्तचाप के रोगियों में रक्तचाप में असामान्य वृद्धि का जोखिम होता है, यानी कि इसमें जो वृद्धि होती है वो असामान्य होते हैं, किसी भी हद तक बढ़ सकते हैं। यानी कि जो दाब है वो, जो रुधिर का जो रक्त का जो दाब होता है वो किसी भी हद तक बढ़ सकता है। इन रोगियों को माध्यमिक जटिलताओं से भी अवगत कराया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप अन्य महत्वपूर्ण अंग भी प्रभावित होते हैं। यह एक एकल कारक होता है जो कई अन्य हृदय रोगों का उत्पादन कर सकता है। इसके परिणाम स्वरूप रुग्णता और समय से पहले मौत हो जाती है। दोस्तों अब हम इसके ड्रग्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से ड्रग होते हैं। RAUWOLFIA यानी कि RAUWOLFIA जो ड्रग होता है हमारा, उसे हम क्या बोलते हैं हिंदी में, उसे हम सर्पगंधा के नाम से जानते हैं। RAUWOLFIA को हम सर्पगंधा के नाम से जानते हैं। अब इसका थोड़ा इंट्रो पढ़ लेते हैं। इंट्रो में क्या है, सर्पगंधा एक सदाबहार पौधा है जिसका नाम इसके खोजकर्ता जर्मन के चिकित्सक लियोनहार्ड रोवाल्फ के नाम पर रखा गया है। यानी कि सर्प सर्पगंधा जो है वो एक सदाबहार पौधा है जिसका नाम यानी कि इसका जो नाम रखा गया है वो इसी की खोज करने वाले, जिसने इसकी खोज की थी उसके नाम पर ही इसका नाम रखा गया है। वे जर्मन के साइंटिस्ट थे, यानी कि जर्मन के एक डॉक्टर थे, चिकित्सक थे एक, जिनका नाम क्या था, लियोनहार्ड रोवाल्फ था। उन्हीं के नाम पर इसका नाम RAUWOLFIA रखा गया है। अपने चिकित्सा के गुण के कारण इसका उपयोग आयुर्वेदिक, यूनानी और होम्योपैथिक में किया जाता है। यानी कि RAUWOLFIA का जो यू यूज़ है, जो इसका उपयोग है, वो इसमें जो चिकित्सीय गुण, जो उपचारात्मक गुण है, उसके कारण आयुर्वेदिक में भी किया जाता है, यूनानी में भी किया जाता है और होम्योपैथिक में भी किया जाता है। इसके हम सिनोनिम देख लेते हैं, इसे हम किस और अन्य नाम से हम जानते हैं वो हम देख लेते हैं। इसे हम और अन्य नाम जैसे RAUWOLFIA जड़, सर्पीली जड़ या सर्पगंधा के नाम से भी जानते हैं। RAUWOLFIA को हम इन तीन अन्य नाम से जानते हैं, RAUWOLFIA जड़, सर्पीली जड़ या सर्पगंधा। बायोलॉजिकल सोर्स इसका क्या होता है, यह हमें सूखी जड़ों से प्राप्त होता है। यानी कि जो RAUWOLFIA का जो मेन ड्रग है हमारा, वो हमें कहाँ से, सूखी जड़ों से प्राप्त होता है। इसकी फैमिली कौन सी होती है, यह एपोसाइनेसी फैमिली से संबंधित होता है। यानी कि जो इसका कुल होता है वो एपोसाइनेसी होता है। ज्योग्राफिकल सोर्स, यानी कि ज्योग्राफिकल सोर्स जो इसके होते हैं वो क्या है, ये हमें आसानी से किस किस स्थान से प्राप्त होता है वो हम सब ज्योग्राफिकल सोर्सेज के अंदर हम पढ़ते हैं। तो RAUWOLFIA की विभिन्न प्रजातियां अमेरिका, अफ्रीका और एशिया के उष्णकटिबंधीय कटिबंधीय क्षेत्रों में, यानी कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाई जाती है। इसकी व्यावसायिक रूप से अमेरिका, थाईलैंड, म्यांमार, श्रीलंका और भारत में खेती की जाती है। यानी कि व्यापार के रूप में इसकी खेती कहाँ कहाँ की जाती है, अमेरिका में की जाती है, थाईलैंड में, म्यांमार में, श्रीलंका में और भारत में इसकी व्यावसायिक रूप से खेती की जाती है। भारत में इसकी खेती कहाँ कहाँ पर की जाती है वो हम देखते हैं। भारत में इसकी खेती गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उड़ीसा, बिहार और उत्तर प्रदेश में की जाती है। भारत में इन इन स्थानों पर इसकी खेती जो की जाती है व्यावसायिक रूप से RAUWOLFIA की। मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, यानी कि मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स होता क्या है, कलर, इसकी रंग क्या होती है, इसका मतलब RAUWOLFIA का, तो इसकी जड़ जड़ की जो छाल होती है, ऊपरली जो परत होती है जिसे हम छाल बोलते हैं, वो भूरे पीले रंग की होती है और लकड़ी का जो इसकी लकड़ी का रंग होता है वह पीला होता है।
ऑर्डर, यानी कि इसका ऑर्डर कैसा होता है, इसकी गंध कैसी होती है, यह गंधहीन होता है, इसमें कोई गंध नहीं होती है। टेस्ट यह स्वाद में एकदम कड़वा होता है। अगर साइज़ की हम अगर इसकी बात करें तो यह एक से तीन सेंटीमीटर चौड़ा और दस से अट्ठारह सेंटीमीटर लंबा होता है। इसकी जो आकृति होती है वह बेलनाकार आकार की होती है। केमिकल कांस्टेंट रासायनिक तत्व की अगर हम बात करें, इसमें कौन कौन से रासायनिक तत्व पाए जाते हैं, तो इसमें मुख्य रूप से रेसरपाइन, रिसेनामाइन, रेसिन, रेसिडाइन और डेजरपाइडीन आदि रासायनिक तत्व इसमें पाए जाते हैं। कौन कौन से? रेसरपाइन, रेसिनामाइड, रेसिडाइन और रेस, रेसरपिडाइन। तो ये रासायनिक तत्व इसमें पाए जाते हैं। यूज़ की अगर हम बात करें, इसका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है वो हम देख लेते हैं। तो इसका सबसे पहला उपयोग उच्च रक्तचाप रोधी दवाओं के रूप में किया जाता है, यानी कि रक्त के दबाव को कम करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, RAUWOLFIA का यूज़ किया जाता है। इसका उपयोग चिंता के निम्न स्तर को दूर करने के लिए भी किया जाता है, यानी कि टेंशन, अगर हमें हल्की फुल्की टेंशन होती है तो उसको कम करने के लिए, उसका उसे ठीक करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसकी जड़ों का उपयोग रक्तचाप को कम करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग एक रोग विरोधी, एंटीसाइकोटिक और शामक औषधि के रूप में किया जाता है, यानी कि इसका उपयोग एक एंटीसाइकोटिक और शामक यानी कि नींद नींद लाने वाली जो औषधियाँ होती है या माइंड को शांत करने वाली जो औषधियाँ होती हैं उनके रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। यह नींद को बढ़ाता है और कई मस्तिष्क विकारों जैसे चिंता और नींद ना आने में राहत दिलाता है। यानी कि ये ड्रग क्या काम करता है, जब हम इसे एंटीसाइकोटिक या शामक के रूप में देते हैं तो ये नींद को बढ़ाता है और मस्तिष्क के कई विकारों जैसे चिंता होना, नींद न आने का कारण, तो उसमें भी यह राहत दिलाता है, उसमें भी आराम करता है। इसकी जो पत्ते होते हैं, इसकी पत्तियों का उपयोग कॉर्निया की अपारदर्शिता को हटाने के लिए किया जाता है। इसकी जड़ सांप के जहर के उपचार में भी उपयोगी होती है, यानी कि जो इसकी जड़ होती है तो सा-, अगर सांप काट ले तो उसका जहर को निकालने के लिए भी इसकी जड़ का उपयोग किया जाता है, यह उसमें भी उपयोगी होती है। आयुर्वेद में बुखार को कम करने, इसके लक्षणों को रोकने और उपचार के लिए यह सबसे अच्छा है। यानी कि आयुर्वेदिक में इस, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, बुखार को कम करने में, उसके लक्षणों को रोकने में और उनका उपचार करने में यह सबसे अच्छा माना जाता है। यह ज़्यादा शराब पीने के बाद होने वाले हैंगओवर, यानी कि ज़्यादा जब आदमी ज़्यादा है जब आदमी ज़्यादा शराब पी लेता है उसके बाद जो हैंगओवर होता है उसके लक्षणों को भी कम करता है, यानी कि यह उसे भी कम करने का काम करता है। तो दोस्तों आपको तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.